Hello Friends, Welcome to ICT Special Support ICT Special Support में आपका स्वागत है Computer Basic की हमारी यह Second Class है हमने अपनी पहली क्लास में आपको सिखाया था Type of Computer Computer हमारे कितने प्रकार क्या होते है Computer हमारा क्या होता है और Computer की Full Form अगर आप भी जानना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है आप वहाँ से First Video देख सकते है आज हम आपको अपको अपनी Second Class में सिखाएंगे Type of Software Software कितने प्रकार क्या होते है इसके बाद हम यहाँ पे सिखेंगे Type of Printer Printer कितने Type क्या होते है और Printer क्या होते है तो चले वीडियो स्टार्ट करते हैं वीडियो स्टार्ट करने से पहले इस वीडियो की साथ बने रहे हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें सबसे पहले हम आपको सिखाएंगे Software क्या है और यह कितने प्रकार के होते है Software निर्देशो और Program का एक सम्मू होता है जिसका इस्तमाल Computer को चलाने तथा Computer के कारियो को करने के लिए किया जाता है उसके बाद यहाँपे हम सीखेंगे Hardware Hardware को हम हातों से चू सकते हैं और आखों से देख सकते हैं परनतू Software को हम ना तो चू सकते हैं और ना ही देख सकते हैं अर्थात hardware computer का सरीर होता है और software computer की आत्म उसके बाद हम यहाँ पर सीखेंगे software कितने प्रकार के होते हैं software हमारे तीन प्रकार के होते हैं सबसे पहले हमारा होता है application software उसके बाद system software उसके बाद utility software सबसे पहले हमारा होता है application software application software एक ऐसा software होता है जिसे user के विशेस कार्य को पूरा करने के लिए विक्सित किया जाता है दूसरे सब्द में कहें तो application software एक ऐसा program है जिसे end user के लिए बनाया गया है इस program के माध्यम से end user विशेस प्रकार के कार्य को पूरा कर सकता है application software के कुछ example है जैसे की Photoshop, WhatsApp, Telegram, PowerPoint, MS Word, MS Excel यह सब हमारे application software के example है application software को हम अपने coding install और install भी कर सकते है इसके बाद दूसरे नमर पर हमारा software है system software system software एक ऐसा software होता है जो computer को control और manage करता है system software कम्ठोर का सबसे परमूख software होता है इसकी मदद से computer start होता है इसके विठा computer start भी नहीं हो सकते system software के भी कुछ example है जैसे की Windows, Mac OS, iOS, iOS थाड़ नंबर पर हमारा सॉप्ट्वेर है Utility Software Utility Software एक परकार का Computer Software है जिसका काम Computer Hardware को Operating करना होता है और Application Software को Organize करना होता है Utility Software क्या परकार के कार्य को करता है जैसे की Computer में Virus का पता लगाना Data का Backup लेना, खराब File को Delete करना और Disk को Manage करना आदी Utility Software के भी कुछ Example होते है जैसे की Microsoft, Defender, Trotun, 36, Finjip और Backup इसके बाद हम यहाँ पे सेखेंगे Printer क्या है और यह कितने परकार के होते है Printer एक ऐसा Output Device है जो Soft Copy को Hard Copy में परवर्थित करता है Printer हमारे 9 परकार के होते है सबसे पहले Ink Jet Printer उसके बाद Laser Printer इसके बाद 3D Printer इसके बाद LED Printer उसके बाद Tote Matrix Printer इसके बाद Solid Ink Printer उसके बाद Multifunction Printer इसके बाद Thermal Printer और सबसे लाश्ट में हमारा होता है Poloter Printer इसके बाद सबसे पहले हम बात करेंगे सबसे पहले हमारे Ink Jet Printer की laser printer एक non impact printer है जिसमें कागज की स्याही यानिके paper ink के अस्थान पर laser beam light यानिके प्रकास को अपयोग किया जाता है जो laser printer को page printer के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि यह एक बार में पूरे page को print कर सकता है उसके बाद third number पर हमारा printer है 3D printer 3D printer एक नया और advanced printer है जिसका उपयोग 3D में चित्रो और text को print करने के लिए किया जाता है fourth number पर हमारा है LED printer LED printer वह printer होता है जो कागज पर सामगरी को print करने के लिए LED का LED light का उपयोग किया जाता है five number पर हमारा होता है dot matrix printer dot matrix printer एक प्रकार का printer है जो स्याही वाले ribbon के द्वारा चित्रो और अक्सरो को print करता है six number पर हमारा है solid ink printer यह एक प्रकार का printer है जो सामगरी को print करने के लिए ठो स्याही का इस्तिमाल करता है seven number पर हमारा printer है multi function printer इसके बाद seven number पर हमारा आता है multi function printer multi function printer एक hardware device है तो विभिन प्रकार के कार्यों को करता है जैसे कि printing, scanning, fixing और copy नमर पर जो हमारा printer है वो है thermal printer यह printer कागज पर चीज़ों को print करने के लिए गरम पिन का इस्तमाल करता है इस printer को लेक्रो थर्मल प्रिंटर, thermal transfer printer या फिर thermal wax transfer printer के नाम से भी जाना जाता है थर्मल प्रिंटर का उप्योग मुख्य रूप से बैंकिंग, एरलाइन, किराना, मनोरंजन, पुदरा स्वास्त उद्योग जैसी जगव में किया जाता है नाइन नमर पर और लाट जो हमारे प्रिंटर है वो है प्लोटर प्रिंटर प्लोटर एक हाडवे डिवाइस होता है जिसका इस्तमाल ग्राफिक्स को प्रिंट करने के लिए किया जाता है ऐसी ही जानकारी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इस वीडियो में इतना ही अगली वीडियो में मिलते हैं